क्या आप भी एक एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं, website डेवलप करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म कैसे क्रिएट किया जा सकते हैं वो भी अफोर्डेबल प्राइस में, तो आप सही video चूज़ किए हैं। तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए, मैं आपको क्लियर गाइडेंस दे दूंगा कि आप किस तरीके से एक एप्लीकेशन या फिर website को डेवलप कर सकते हो वो भी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। हेलो, मेरा नाम है अब्दुल गनी और आप देख रहे हैं WH Solution. तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप चैनल को जल्दी से जल्दी Subscribe कर लीजिए, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर बहुत सारे video आने वाले हैं। कुछ video फ्री भी होगा जिसमें आपको पूरे दिखाया जाएगा कि कोई भी स्क्रिप्ट या फिर कोई भी सोर्स कोड अगर आपके पास है तो उसका आप किस तरीके से होस्टिंग लेकर आप इंस्टॉल कर सकते हैं। चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि आप क्या बनाना चाहते हैं। अगर आप इसको लेकर कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं, ऑब्वियसली अब अगर आप एक एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे हैं या फिर website बना रहे हैं तो आप बिजनेस के लिए ही बनाएंगे। इन फ्यूचर आप उसको ग्रो करना चाहते हैं, अर्निंग करना चाहते हैं उससे, तो सबसे पहले आपको आइडिया सोचना होगा कि अभी का मार्केट में क्या चल रहा है। Then आपको डिसाइड करना है कि उसको आपको किस तरीके से डेवलप करना है। तो सबसे पहले आपको ये चूज करना है कि आप क्या बनाना चाहते हैं। लाइक आप कोई भी एक बेटिंग एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं, बेटिंग website बना सकते हैं, ओ टी टी प्लेटफॉर्म बना सकते हैं, ई कॉमर्स का एप्लीकेशन, ई कॉमर्स का कोई भी website सॉफ्टवेयर जो भी आप बनाना चाहते हैं वो भी आप बना सकते हैं। आइडिया आपके ऊपर है, आपको रिसर्च करना है, आपको देखना है कि लोगों को क्या चाहिए, उसके बाद आगे बढ़ना है। आप एक शॉर्ट video एप्लीकेशन भी बना सकते हैं। तो ये हो गया कि आइडिया कि आप किस तरीके से अपना जो एप्लीकेशन या फिर website है उसका आइडिया ले सकते हैं। तो मैं कुछ बेसिक आपको एप्लीकेशन बताया हूँ। अगर आपके पास कोई भी यूनिक आइडिया है तो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी बात करते हैं कि एक एप्लीकेशन या फिर website बनाने के लिए रिक्वायरमेंट क्या-क्या होता है। अगर आप एक स्क्रैच website या फिर स्क्रैच एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं तो कॉस्टली होता है। अगर आप एक बजट फ्रेंडली एप्लीकेशन के ऊपर शिफ्ट होना चाहते हैं, बजट फ्रेंडली आप एक एप्लीकेशन क्रिएट करना चाहते हैं, तो मेरे रिकमेंड ये रहेगा कि आप एक टेम्पलेट ले लीजिए या फिर आप कोई भी एक स्क्रिप्ट ले लीजिए जो कि आपके ही एप्लीकेशन के रिलेटेड हो। मार्केट में बहुत सारे पेड स्क्रिप्ट मिलते हैं तो वो आप परचेस कर सकते हैं एंड then उसके ऊपर आपका जो एक्स्ट्रा फीचर्स है वो आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उस एप्लीकेशन के ऊपर। ये भी ध्यान में रखिए कि जो भी आप स्क्रिप्ट खरीद रहे हैं वो कौन से लैंग्वेज के ऊपर बेस्ड है। तो रिक्वायरमेंट ये है कि आपको डिसाइड करना है कि आपको स्क्रैच बनाना है या फिर आपको एक टेम्पलेट बेस्ड एप्लीकेशन बनाना है। ऑब्वियसली स्क्रैच एप्लीकेशन में ज़्यादा फीचर्स आप ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा कंफर्टेबल, ज़्यादा फ्लेक्सिबल होगा। लेकिन रेडीमेड एप्लीकेशन भी ख़राब नहीं होता है, वो भी अच्छा ही होता है। इन फ्यूचर अगर आपका एप्लीकेशन ग्रो हो जाता है then आप स्क्रैच आप डेवलप कर सकते हैं सेम टू सेम। सेकेंड चीज़ आते हैं होस्टिंग या फिर सर्वर। अगर आपका एप्लीकेशन में स्टार्टिंग में 100, 200, 500 तक आपका अगर यूज़र है तो आप एक VPS चूज़ कर सकते हैं। मेरा रिकमेंड ये रहेगा इनिशियली आप एक VPS ले लीजिए। अगर एप्लीकेशन शेयर्ड होस्टिंग पे रन हो सकता है तो शेयर्ड होस्टिंग पे आप काम चला सकते हैं स्टार्टिंग पे, लेकिन जब एप्लीकेशन आपका लाइव हो जाएगा, ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाएगा तो शेयर्ड होस्टिंग पे मत रखिए, आपको VPS या फिर डेडिकेटेड सर्वर पे शिफ्ट कर लीजिए। तो इसमें आपके जो एप्लीकेशन है उस पर लोड कम पड़ेगा और एप्लीकेशन स्मूथली रन करेगा। दूसरा रिक्वायरमेंट ये है कि आपको एक डेवलपर ढूंढना है। आप कहाँ से डेवलपर ढूंढेंगे? डेवलपर ढूंढने के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म इंटरनेट पे है, आप गूगल पे जाके सर्च भी कर सकते हैं। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर डेवलप करना चाहते हैं तो मैं आपको Description में WhatsApp का लिंक दे दूंगा, आप स्क्रीन के ऊपर WhatsApp का नंबर देख सकते हैं। तो आपको कोई भी रिक्वायरमेंट हो जो कि आप, आप डेवलप करना चाहते हैं लो बजट के अंदर, आपका अगर स्क्रैच डेवलप करना है तो भी आप कर सकते हैं। लेकिन मैं स्टार्ट करूंगा क्या एकदम मैं स्टार्ट कर रहा हूँ एकदम लो बजट से, लाइक 2000, 3000, 5000 के अंदर आपका एक यार एक नॉर्मल website है, कोई कोई भी एक लैंडिंग पेज डेवलपमेंट डेवलप करना है तो आपको ये पूरी सपोर्ट के साथ आपको डिलीवरी दे दिया जाएगा। तो WhatsApp नंबर आपको Description में, कमेंट सेक्शन पे एंड then आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी ई कॉमर्स एप्लीकेशन, कोई भी शॉप के लिए एप्लीकेशन या फिर सर्विस एप्लीकेशन बनाना है तो आप कमेंट कर सकते हैं एंड then WhatsApp पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं 24 आवर्स। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट और एक video के साथ।